Samsung Galaxy A17, are you excited? So let's go started! तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बतने वालो Samsung Galaxy A17 के Concept के वारे में कैसे इस smartphone होने वाले क्या क्या फीचर आपको देखने को मिलेगा डिजाइन काई जाओने वाले ओवरले स्मार्फोन 2019 स्मार्फोन मार्केट को काफ्चर करेगा की नहीं करेगा सबी के बारे में आपका सारे डाउट किलियर करूँगा एन जो वीडियो एक concept related वीडियो है कोई भी leaks and rumors related वीडियो तो नहीं है तो overall जो concept है पॉपल ले मेरा concept है कोई भी leaks and rumors related नहीं है तो without wasting our time let's get started तो सबस्वाइले बात करूँ Samsung Galaxy A70 के design के बारे में बैक साइड में आपको glass finish देखने को मिलेगा एन उसके साथ आपको 4 camera setup देखने को मिलेगा जो कि बहुत ज़्यादा unique feature होने वाले 2019 में और उसके साथ आपको aperture control भी देखने को मिलेगा और TOF sensor भी देखने को मिलेगा और उसके साथ बैक साइड में आपको कोई भी physical fingerprint sensor देखने को नहीं मिलेगा यानि कि स्मार्पोन में आपको देखने को मिलेगा in display fingerprint sensor फ्रॉंसाइड की बात करूँ तो फ्रॉंसाइड में आपको देखने को मिलेगा एक punch hole camera जहाँ पर setup होगा एक single camera कोई भी आपको dual camera setup देखने को नहीं मिलेगा और बात करूँ इसका display के बाड़ में तो आपको पॉपाली H2S display देखने को मिलेगा उपर में आपको 3.5 mm audio headphone jack देखने को मिलेगा और नीचे के दर आपको type c port and push speaker gill देखने को मिलेगा लेफ्ट हैं साइड में आपको देखने को मिलेगा volume locker and power button तो बात करूँ इस smartphone के display के बाड़ में तो इस smartphone में आपको देखने को मिलेगा 6.4 inch super amoled display panel जिसके अंदर आपको देखने को मिलेगा 16 million color option और यह जो display होने वाले Quad HD plus display होने वाले और जिसका resolution होने वाले है 1340 x 1440 pixel तो display quality बहुत ज़्यादा बेटर होने वाले है साइड में आपको कार्व देखने को मिलेगा जिसके वाए से display का जो look and feel होगा बहुत ज़्यादा बेटर हो जाएगा और operating system के बात करूँ तो इस smartphone में आपको देखने को मिलेगा android 9.0 यानि कि security पाच आपको बहुत ज़्यादा टाइट देखने को मिलेगा कोई भी security के जबसे compromise देखने को नहीं मिलेगा और बात को यह आपर custom AI के बार में तो regular wise आपको यह आपर custom AI देखने को मिलेगा Samsung का 1 AI जो कि आपको प्रोबाइट करेगा face and clean interface तो processor की बात करों तो इस smartphone में आपको बहुत ही must processor देखने को मिलेगा जो किया गया Samsung की तरफ से Samsung Exynos 9 का processor जिसके अंदर आपको दंदा speed देखने को मिलेगा आप किसी भी game को बहुत याराओं से run करा पाऊगे एक तरह से gaming smartphone में आप इसको बोल पाऊगे कोई भी hitting issue lag बगड़ा देखने को नहीं मिलेगा इवें ब्राउजिंग एक्स्प्रियेंस और नॉर्मल वर्क में बहुत ही जदा heavy होने वाले smartphone कोई भी आपको issue देखने को नहीं मिलेगा daily work में और उसके साथ यह प्रोसेसर आपको देखने को मिला था Samsung Galaxy S10 Plus के उपर तो यह स्मार्फोन होने वाले बहुत ही जदा बेटर स्मार्फोन होने वाले Samsung Galaxy S series के अंदर तो आप बात करें इस smartphone के रैम भेरेंट के बारे में तो इसका बेस बारेंट होने वाले होने वाले 6GB RAM, 128GB internal storage, सेकेंड फेरेंट आपको देखने को मिलेगा 8GB RAM, 256GB internal storage और internal storage जो भी एक्स्पेंड कर सकते होगा है microSD card up to 512GB था तो आप बात करें इस smartphone के highlighting feature के बारे में जो की इसका 4 camera setup तो ब्याक साइड मा को जो ए 4 camera setup देखने को मिलेगा यहाँ पर primary sensor होने वाले 48MB का primary sensor, secondary sensor आपको देखने को मिलेगा 16MB का secondary sensor और उसके साथ आपको 16MB का sensor देखने को मिलेगा जो की होने वाले एक wide angle lens और उसके साथ आपको 12MB का depth sensing camera देखने को मिलेगा तो quality बहुत जदे बेटर होने वाले इस camera के अंदर और variable aperture आपको देखने को मिलता है तो light के intake बहुत जदा बेटर आएगा और उसके साथ इस smartphone मा को TOF sensor भी देखने को मिलेगा तो camera में आपको कोई भी compromise देखने को नहीं मिलेगा उसके साथ Samsung का जो camera application होता है बहुत जदा optimize होता है जिसके अंदर आपको नया नया feature देखने को मिलेगा और उसके साथ जो AI feature होगा बहुत जदा इस camera application में तो quality बहुत जदा बिटर आएगा और प्रोसेसर में आपको जो AI feature देखने को मिलते हो बहुत जदा high level का देखने को मिलेगा तो camera quality यहां पर भी बहुत ही बजाना मस्त होने वाले detailing feel भी बहुत ही बिटर आएगा color saturation, color reproduction camera quality में बहुत जदा increase देखने को मिलेगा तो overall जो camera का feel होगा बहुत जदा heavy देखने को मिलेगा तो बात करेंगे अबर front camera के बारे में, front में आपको देखने को मिलेगा punch hole camera जिसमें आपको setup देखने को मिलेगा 24 megapixel के sensor जिसके साथ आपको देखने को मिलेगा यह 1.9 का aperture तो front camera का quality बहुत जदा better होने बाला है और उसके से तब को AI beautification mode, AI protein mode सभी कुछ feature आपको देखने को मिलेगा background आप 4K video recording कर सकते हो भी 30 fps पर और front camera में आप 1080 pixel video आपको देखने कर सकते हो भी 60 fps पर तो blogging के लिए जो smartphone होने वाले बहुत ज़दा perfect smartphone होने वाले और photographically भी smartphone overall बहुत ज़दा must होने वाले तो battery की बात करो तो इस smartphone आपको देखने को मिलेगा 5000 mAh के huge battery जिसके हिससे बहुत दीर तक किसी भी game किसी भी movies को enjoy कर पाऊगे कोई भी आपको issue देखने को नहीं मिलेगा और उसके साथे जो smartphone होने वाले fast charging को भी support करता है तो आपको fast charging feature भी देखने को मिलेगा जो कि आपको help करेगा 0-100% चाज बहुत यारां से कंदे में तो आप बात करो इस smartphone का price और launching date के बाड़े में तो इस smartphone के प्राइस बने वाले आपको देखने को मिलेगा approximately 50-60,000 के अंदर और launching date की बात करो तो अभी तो कोई भी confirm news नहीं है smartphone कब launch होगा तो यह ही आज का वीडियो Samsung Galaxy A70 के बाड़े में तो concept आपको अच्छी लगे तो वीडियो को like करने मत भूलना, share करो अपने दोस्तों के साथ और इस चैनल को subscribe करने मत भूलना यार subscribe करो और बागल में जो notification बेल आएगा उसको भी दबादो क्यूंकि इस चैनलन पे आपको नेया ने interesting cake वीडियो देखने को मिलेगा और उसके से दब को concept related वीडियो भी देखने को मिलेगा तो स्यार करो यार हमने दोस्तों के साथ like भी करो और उससे बेल यार हमने मेरी Instagram या Facebook के follow नहीं के अधर जाके follow करो लिंक को अपको निचे देखने को मिलेगा तो see you guys see my next video